अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को। ओनली लाइव सेशन होगा guys, I am telling you again and again. बाद में आप बोलना मत सर कि हमसे मिस हुआ था, हम देख नहीं पाए, आपको लाइव ही देखना होगा, बाद में ये सेशन यूट्यूब के ऊपर नहीं होगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं पढ़ना हमारा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। आराम से समझने की कोशिश करो, बहुत इजी है, डिफिकल्ट इसमें ऐसी कोई भी चीज बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। Snehal good evening, Neetu good evening, Tarannum very good evening. तो सबसे पहले law of segregation, law of segregation, clear. पहली चीज, ये जो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है, सबसे इंपॉर्टेंटली इसको ही हम लॉ ऑफ प्यूरिटी कहते हैं। This is also called as law of purity. Law of segregation को लॉ ऑफ प्यूरिटी कहते हैं। जैसे हमने कहा कि concept of dominance is not universal, जो डोमिनेंस का कंसेप्ट है वो यूनिवर्सल नहीं है, but law of segregation is universal law. Why it is called as universal law? Because it is applicable on sexually reproducing organism. Sexually reproducing organisms के ऊपर अप्लाई होता है, इसलिए इसको हम लॉ, यूनिवर्सल लॉ कहते हैं, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को या लॉ ऑफ प्यूरिटी को। अब इसको डिफाइन कैसे करेंगे? इसको डिफाइन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा या किस तरीके से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं वो समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है, बिल्कुल इजीएस्ट वे से और आराम से। हम क्या कह रहे हैं, जो हमारे पास फैक्टर्स होते हैं, for every character there are two factors, ठीक है। हम कह रहे हैं for every character, for every character there are two factors. For every character there are two factors which segregates, segregates during meiosis, which segregates during meiosis. और हमें पता है मियोसिस से क्या होता है, गैमेट फॉर्मेशन होता है, गैमेट फॉर्मेशन। तो segregate during meiosis, gamete formation by equal probability, by equal probability. Guys, try to understand the concept behind it, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। क्या कंसेप्ट समझो। सी, हमने क्या कहा था कल, हमने मोनोहाइब्रिड क्रॉस किया और मोनोहाइब्रिड क्रॉस में हमने ये समझा, उससे कुछ हाइपोथेसिस बनाए। उसमें पहला हाइपोथेसिस था कि जितने भी कैरेक्टर है, हर कैरेक्टर के लिए दो अलील्स होते, दो फैक्टर्स होते। और बाद में हमने सेकेंड हाइपोथेसिस में कहा था out of two alleles, out of two factors, only one is transmitted to next generation. Both alleles are not transferred to next generation. दोनों में से कोई एक ही अलील जो है वो नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर होता है। अब यहां पर भी वही कह रहे हैं, नेक्स्ट जनरेशन में अगर किसी अलील को जाना है तो पहले उस अलील को गैमेट में होना पड़ेगा। अब ये गैमेट में जाने के लिए दो हमारे पास फैक्टर है, ठीक है, और उन दोनों फैक्टर की जो नेक्स्ट जनरेशन में जाने की प्रोबेबिलिटी है वो है इक्वल। इक्वल का मतलब होता है 50% चांसेस है कि कैपिटल टी आगे जाएगा और 50% चांसेस है कि स्मॉल टी आगे जाएगा, ठीक है। कैसे उसको समझते हैं गाइस, अभी से आपको कंसेप्ट के ऊपर पकड़ बनानी है, क्योंकि एंड में हम क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं और उस टाइम पे आपको आराम से सारे क्वेश्चन का आंसर करना है। आज के क्वेश्चंस बहुत ही तगड़े क्वेश्चंस है जहां पर आप आराम से उनको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो जेनेटिक्स को हम पढ़ रहे हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। और एक बार मैं सारे स्टूडेंट को कह रहा हूं जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, फटाफट से वो सारे स्टूडेंट्स एक बार सेशन को लाइक कर रहे हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं क्या होता है। हमारे पास एक कैपिटल टी है, ठीक है, और हमारे पास एक स्मॉल टी है, और इसका क्रॉस हम इसके साथ कर रहे हैं, किसके साथ, और एक कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ कर रहे हैं। क्लियर? इस तरीके से हम काम कर रहे हैं। यहां पर कैपिटल टी स्मॉल टी का क्रॉस कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ कर रहे हैं। अब देखो यहां पर जो कैपिटल टी है, जब इस जगह पर गैमेट्स का फॉर्मेशन होगा, गैमेट्स को हमेशा सर्कल में लिखते हैं, ठीक है। तो हमें पता है एक गैमेट बनेगा कैपिटल टी वाला और एक गैमेट बनेगा स्मॉल टी वाला। इवन यहां से भी दो टाइप्स के गैमेट बनेंगे। एक गैमेट जो है वो बनेगा कैपिटल टी वाला और दूसरा गैमेट जो है वो बनेगा स्मॉल टी वाला, ठीक है। दो टाइप्स के गैमेट जो है गाइस यहां पर बन सकते, एक कैपिटल टी और दूसरा स्मॉल टी, इस टाइप के गैमेट यहां पर बन सकते हैं, ठीक है। अब हम क्या कह रहे हैं कि नेक्स्ट जनरेशन में कौन सा गैमेट जाएगा। अगर मैं आपको कह रहा हूं कि इससे जो F1 बन रहा है ना, what I am trying to tell you is कि यहां से जो F1 बन रहा है वो F1 ऐसा बन रहा है, स्मॉल टी स्मॉल टी बन रहा है। इसका मतलब क्या हो गया गाइस? इसका मतलब इस साइड से भी स्मॉल टी आ गया और ये साइड से भी स्मॉल टी आ गया। मैं ये कह रहा हूं, अगर मैं ये कह रहा हूं कि नहीं कैपिटल टी स्मॉल टी बना, तो हो सकता है इस साइड से कैपिटल टी आया होगा और इस साइड से स्मॉल टी आया होगा, जरूरी नहीं ऐसा ही हो, या फिर ऐसा हुआ होगा कि इस साइड से स्मॉल टी आया और इस साइड से कैपिटल टी आया। कोई भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। व्हाई दिस इज सो? ये क्यों है? इसका रीजन क्या है? इसका रीजन सिंपल है ये कि यहां पर इसके नेक्स्ट जनरेशन में जाने के चांसेस 50% है और इसमें इसके नेक्स्ट जनरेशन में जाने के चांसेस 50% है। अब हमें पता है एक गैमेट इस साइड से आएगा, एक गैमेट इस साइड से आएगा। मान लो इसको यहां पर आप मेल मान लो, इसको आप फीमेल मान लो, तो हमें पता है मेल साइड से एक गैमेट आएगा, फीमेल साइड से एक गैमेट आएगा, दोनों गैमेट्स का फ्यूजन होगा और जाइगोट बनेगा। यह हमें क्लियरली पता है। अब लेकिन इस साइड पे तो दो टाइप्स के गैमेट है, एक तो कैपिटल टी वाला है और एक स्मॉल टी वाला है। अब हम ये कह रहे हैं कि इसमें से कौन सा गैमेट जो है वो नेक्स्ट जनरेशन में जाएगा। आइडियली अगर हम देखें तो जाना चाहिए कैपिटल टी को, लेकिन जेनेटिक्स में ऐसा नहीं होता, कैपिटल टी नेक्स्ट जनरेशन में नहीं जाता। क्यों नहीं जाता नेक्स्ट जनरेशन में? इस मतलब क्यों नहीं जा सकता? जाने को जा सकता है, बट जितना यहां पर कैपिटल टी के चांसेस है नेक्स्ट जनरेशन में जाने के, उतने ही चांसेस स्मॉल टी के भी है नेक्स्ट जनरेशन में जाने के। तो कैपिटल टी और स्मॉल टी ऐसे दो अलील्स हमारे पास है और दोनों की नेक्स्ट जनरेशन में जाने की प्रोबेबिलिटी जो है वो इक्वल है। आप कहोगे ऐसा क्यों सर, कैपिटल टी डोमिनेंट है, डोमिनेंट ही हमेशा आगे जाना चाहिए, ऐसा यहां पर जेनेटिक्स में नहीं होता, बाकी जगह पर होता होगा, ठीक है। अब हम ये नहीं कह सकते कि यहां पर स्मॉल टी है वो डॉर्फ को कोड करता है, अब डॉर्फ प्लांट होने से अच्छा है टॉल हो तो हमेशा कैपिटल टी ही आगे जाए, स्मॉल टी क्यों आगे जाए, ऐसा नहीं होता। Both the alleles segregate separate by equal probability. इसको 50% चांसेस है और इवन इसके भी 50-50% ही चांसेस है।
अब आप एक चीज को गाइस यहां पर समझो, आराम से, आराम से समझने की कोशिश करो, बहुत इजी है। और वो ये है कि हम क्या कह रहे हैं, अगर ये गैमेट है, ठीक है, इंडिविजुअल में टू अलील्स होते हैं, इंडिविजुअल के अंदर क्या है, टू अलील है। ये एक प्लांट है तो इसके अंदर कैपिटल टी स्मॉल टी ऐसे दो अलील्स है। लेकिन जब भी हम गैमेट्स की बात करते हैं तो gametes are pure for alleles, gamete जो है they are pure. अब देखो ना, यहां पर इस गैमेट में कैपिटल टी है और दूसरे गैमेट में स्मॉल टी है, ठीक है, इस गैमेट में कैपिटल टी है और इस गैमेट में स्मॉल टी है। तो अगर एक गैमेट में कैपिटल टी है तो that gamete is pure for capital T, दूसरे गैमेट में स्मॉल टी है, that gamete is pure for small T. Yes और नो? अब प्योर का मतलब क्या है कि सिर्फ वैसे टाइप का ही अलील है, उसके अलावा दूसरा कोई भी अलील वहां पर प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। अगर मैं ऐसा बात करूं कि मेरे टी शर्ट के ऊपर IFAS की लोगो है, ठीक है, अगर इस लोगो को मैं यहां पर हटा दूं तो मेरा पूरा शर्ट जो है वो ब्लैक है। हम क्या कह सकते हैं, it is pure for black, पूरा कलर ब्लैक है, बाकी कहीं पर भी और कोई कलर नहीं है। तो हम क्या कह सकते हैं कि प्योर फॉर ब्लैक। लेकिन अभी इसको प्योर नहीं कह सकते, क्यों? क्योंकि इसके ऊपर अब ब्लू कलर का एक लोगो भी लग रखा है। तो वैसे गैमेट में नहीं होता। गैमेट में देखो चाहे स्मॉल टी है तो भी प्योर है और कैपिटल टी है तो भी प्योर है। क्यों? बिकॉज एक gamete is pure for capital T, दूसरा gamete is pure for small T. Are you getting my point? Yes और no? Why it is called as law of purity? इसको लॉ ऑफ प्योरिटी क्यों कहते हैं? The reason behind is simple, क्योंकि जब इंडिविजुअल की बात करें तो दो अलील होते हैं, एक कैपिटल टी होता है और एक स्मॉल टी होता है। लेकिन जैसे ही गैमेट फॉर्म होता है तो एक गैमेट में जाता है कैपिटल टी और दूसरे गैमेट में जाता है स्मॉल टी। तो अब ये कैपिटल टी के लिए प्योर हो गया और ये स्मॉल टी के लिए प्योर हो गया। Same is the case with female gamete, ये भी कैपिटल टी के प्योर हो गया और ये स्मॉल टी के लिए प्योर हो गया। क्लियर है? यस और नो? यस, अ, परी सेनानी, यहां पर आप देख सकते हो CSIR का पेपर hindi में भी आता है, आराम से आप उसको सॉल्व कर सकते हो। Equal paper during, yes very good Pooja. Boost academy कह रहे होमोजाइगस प्योर, होमोजाइगस प्योर ठीक है, होमो की जगह हेमी को, दैट इज मोर अप्रोप्रिएट। Both alleles separate during gamete formation, perfect perfect clear very good, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब आगे क्या होगा, F1 से ये बनेगा, तो हमें पता है यहां पर F1 से ये बनने के बाद तो अब क्या होगा, टॉल एंड डॉर्फ का जो रेशियो है वो क्या आएगा, three is to one ratio आएगा। तीन टॉल आएँगे और एक डॉर्फ आएगा, ठीक है, तीन टॉल और एक डॉर्फ आएगा। तो इस तरीके से हम क्या करें इसको, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। इसका मतलब जब भी गैमेट फॉर्मेशन होता है इन केस ऑफ मियोसिस, तो उसमें जो दो फैक्टर प्रेजेंट होते हैं किसी एक सेल के अंदर या किसी एक इंडिविजुअल में, वो दो फैक्टर्स सेग्रीगेट होते हैं बाय इक्वल प्रोबेबिलिटी। इसलिए gametes are always pure for allele. Gamete हमेशा प्योर होंगे अलील, फिर वो कैपिटल टी के लिए प्योर है या फिर वो स्मॉल टी के लिए प्योर है, तो वो क्या हो जाएँगे, प्योर हो जाएँगे गैमेट। तो इस तरीके से हमने यहां पर क्या है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन डिस्कस किया, उसी को हम कहते हैं law of purity. Universal law है, क्यों? बिकॉज ये सारे सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर अप्लाई होता है। क्लियर ना? एक चीज मुझे और यहां पर ऐड करनी है, थोड़ा सा मुझे टेस्ट क्रॉस के बारे में मुझे आपको बताना है, ठीक है। एक्सटेंड करते हैं इसको थोड़ा आगे, टेस्ट क्रॉस के बारे में मुझे बताना है। टेस्ट क्रॉस में अब मैंने आपसे एक बात, बात कही थी टेस्ट क्रॉस में कि अगर एक टॉल प्लांट मुझे मिला है, ठीक है, मैं मान लो कि गार्डन में खड़ा हूं और गार्डन में खड़ा हूं और मैं एक टॉल प्लांट की तरफ देख रहा हूं, ठीक है, और अब उस टॉल प्लांट क्यों आया है, क्या उस टॉल प्लांट का genotype capital T capital T है या उस टॉल प्लांट का genotype capital T small T है, क्या है उसका जीनोटाइप, ये मुझे पता करना है। Whether it is capital T capital T और whether it is capital T small T, ये आपको यहां पर देखना है, ठीक है ना। अब एक चीज यहां पर समझो कि मैं उस प्लांट से पूछ नहीं सकता ना कि प्लांट तुम्हारा जो जीनोटाइप है वो क्या है मुझे बताओ, आप टॉल तो हो लेकिन क्या आप कैपिटल टी कैपिटल टी हो या कैपिटल टी स्मॉल टी हो, मुझे कोई जवाब नहीं मिलेगा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, test the genotype of plant. ये टॉल किसकी वजह से आया है, ये tall plant whether it is due to capital T capital T और whether is it is due to capital T small T, किसकी वजह से ये टॉल आता है ये मुझे पता करना है। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, टेस्ट क्रॉस करना पड़ेगा। और टेस्ट क्रॉस में मैं टॉल का प्लांट का क्रॉस किसके साथ कर रहा हूं, रिसेसिव पेरेंट्स के साथ कर रहा हूं। टॉल प्लांट का क्रॉस मैं रिसेसिव पेरेंट के साथ कर रहा हूं। मतलब क्या है यहां पर, अब हम ये कह सकते हैं टॉल प्लांट या तो इसकी वजह से हो सकता है या टॉल प्लांट इसका रिसीव कर दिया, या टॉल प्लांट जो है वो इसकी वजह से हो सकता है। अब इस टॉल प्लांट का जीनोटाइप एग्जैक्टली है कैसा वो हमें पता करना है, ठीक है। टॉल या तो due to capital T capital T होगा या फिर tall due to capital T small T होगा। इस तरीके से हम यहां पर समझने की कोशिश करते हैं यहां पर।
टॉल प्लांट क्यों होगा वो समझने की कोशिश करते हैं। कल मैंने आपको चेकर्ड बोर्ड मेथड पढ़ाया, कल मैंने आपको पनेट स्क्वायर पढ़ाया, आज मैं आपको एक बहुत ही सिंपल मेथड पढ़ाने वाला हूं। सब लोग यहां पर है, मेरी बात को सुन रहे हैं सारे लोग? यस और नो? ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब ध्यान से देखो मेरा मेथड क्या है, मेरा मेथड क्या है यहां पर ध्यान से देखो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इस मेथड में आपको क्या करना है, बहुत सिंपल काम करना है। मुझे पता है इस साइड से दो टाइप्स के गैमेट बनने वाले, मतलब एक टाइप का गैमेट बनने वाला है कैपिटल टी वाला, दो गैमेट बनेंगे, एक कैपिटल टी कैपिटल टी। इस साइड से स्मॉल टी स्मॉल टी है, ठीक है। अब देखो मेथड क्या कह रहा है यहां पर मेरा, अगर ये मेल है मान लो और ये फीमेल है मान लो, मान लो एक बार, या फिर ये मेल है और ये फीमेल है ऐसा मान लो। अगर मान लो कि मेल साइड से ये गैमेट आगे आया, मेल साइड से ये कैपिटल टी आगे आया, तो ये मेल साइड का कैपिटल टी फीमेल साइड के स्मॉल टी से इंटरेक्ट कर सकता है, है ना। और इवन ये टी कैपिटल टी इस स्मॉल टी के साथ इंटरेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी भी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, क्योंकि इनसे भी गैमेट बने होंगे स्मॉल टी स्मॉल टी वाले। तो मेल साइड का एक कैपिटल टी की इस साइड पे दो स्मॉल टी है, तो एग्जैक्टली कौन से स्मॉल टी के साथ जाके वो गैमेट फ्यूज करेगा ये आपको यहां पर बताना है। तो हम कहेंगे दोनों भी, दोनों के साथ भी फ्यूज करने की जो प्रोबेबिलिटी है वो है फिफ्टी परसेंट। मतलब ये कैपिटल टी यहां से, अगर हम ऐसी बात करें, ये कैपिटल टी इसके साथ फ्यूज करे, इसकी प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट, ये कैपिटल टी इसके साथ फ्यूज करे, इसके साथ फ्यूज करने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट। तो एक तरीके से हम ये कह सकते हैं यहां पर आ गया कैपिटल टी स्मॉल टी और इस साइड पे भी आ गया कैपिटल टी स्मॉल टी। लेकिन हमें पता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, ये टी ही हमेशा आगे क्यों जाए, ये टी भी तो आगे जा सकता है ये वाला, और ये टी आगे गया कैपिटल टी, तो इस स्मॉल टी के साथ फ्यूज करेंगे प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट, और सेम कैपिटल टी इसके साथ फ्यूज करेंगे प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट, तो यहां पर आ गया कैपिटल टी स्मॉल टी और यहां पर भी आ गया कैपिटल टी स्मॉल टी। अब ऐसा प्लांट जो capital T small T show करेगा वो सारे प्लांट क्या होंगे, here all plants are tall, all tall. तो रेशियो क्या आ गया वन।
रेशियो क्या आ गया? वन। ठीक है, दूसरा, अब यहां पर ये कैपिटल टी जो है वो इस स्मॉल टी के साथ जाने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट, तो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा। सेम कैपिटल टी इस स्मॉल टी के साथ जाने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट, और फिर ये स्मॉल टी इसके साथ जाने की probability fifty percent, small T small T, और ये स्मॉल टी इसके साथ जाने की प्रोबेबिलिटी जो है वो भी फिफ्टी परसेंट। कुल मिलाकर गाइस बात इतनी है, हर किसी को हर किसी के लेके साथ जाओ। ये वाला कैपिटल टी दोनों टी के साथ लेके जाओ, ये वाला कैपिटल टी दोनों टी के साथ लेके जाओ, या ये दोनों कैपिटल स्मॉल टी दोनों कैपिटल टी के साथ लेके जाओ, या फिर यहां पर ये कैपिटल टी इसके साथ इसके साथ, ये स्मॉल टी इसके साथ इसके साथ, उससे जो कॉम्बिनेशन बनेगा आपका रिजल्ट आ जाएगा। आपको चेकर बोर्ड करने की जरूरत नहीं है और ना ही आपको वो पन्नेट स्क्वायर बनाने की जरूरत है, कुछ भी करने की आपको जरूरत नहीं है। सिंपली इतना भी करोगे तो भी आपका आराम से काम हो जाएगा। तो अब यहां पर आप देखो, ये दोनों क्या आ गए, ये दोनों है टॉल, और ये दोनों क्या आ गए आपके, ये दोनों है आपके डॉर्फ। तो आपको मिले टू टॉल और टू डॉर्फ, है ना। You have got two tall and two dwarf. तो लगभग आपका रेशियो क्या आ गया टेस्ट क्रॉस का, वन हैज टू वन रेशियो आ गया। और एक चीज हमेशा याद रखना गाइस, जहां पर आपकी टेस्ट क्रॉस का रेशियो, जहां पर आपके टेस्ट क्रॉस का रेशियो वन एस टू वन आता है, टेस्ट क्रॉस का रेशियो, इट मींस दैट आपका जो ये टॉल प्लांट था it was in heterozygous condition. ये टॉल आपका कौन सी कंडीशन में था, हेटेरोजाइगस कंडीशन में था, ठीक है। अगर वो होमोजाइगस कंडीशन में तो रेशियो क्या आता है, वन, ऑल आर टॉल। कैसे, अब देखो ना, ये क्रॉस करने की जरूरत भी नहीं, देख के पता कर सकते हो। ये क्रॉस आपको करने की जरूरत नहीं है। Simply by looking at the genotype you can predict what will be the phenotype. Simply क्यों, देखो इस साइड पे कैपिटल टी कैपिटल टी है, तो हमें पता है ये मेल साइड से हमेशा कैपिटल टी आगे जाने ही वाला है। कुछ भी करे, या तो ये कैपिटल टी जाएगा या फिर ये कैपिटल टी जाएगा, और कैपिटल टी अगर जाएगा तो उसके साथ चाहे स्मॉल टी आए या कैपिटल टी आए, क्या फर्क पड़ता है। अगर मैंने यहां पर कैपिटल टी लिखा, ठीक है, अब इस कैपिटल टी के सामने आप कुछ भी रख दो, कुछ भी रखो, हमेशा टॉल आएगा। आप कैपिटल टी के सामने कैपिटल टी रखो तो भी टॉल आएगा, अगर आपने कैपिटल टी सामने स्मॉल टी रख दिया तो भी टॉल आएगा। ऐसा नो। लेकिन आप ऐसा स्मॉल टी के लिए नहीं कह सकते।
आपने स्मॉल टी लिखा और सामने आपने स्मॉल टी लिखा तो क्या आएगा, डॉर्फ। स्मॉल टी है और यहां पर कैपिटल टी आया तो अब टॉल। मतलब अगर हमारे पास, हमें पता है इस साइड से ये कैपिटल टी जाने वाला है तो सामने से कुछ भी आए, चाहे कैपिटल टी आए स्मॉल टी आए, मतलब इस साइड से टॉल ही आएगा। यहां पर भी कैपिटल टी है तो भी टॉल आएगा, लेकिन यहां पर वैसा नहीं है, यहां पर एक बार कैपिटल टी जा रहा है और दूसरी बार स्मॉल टी जा रहा है तो रिजल्ट आपका चेंज होगा। एक बार कैपिटल टी गया तो फिर सामने से कुछ भी आए टॉल बनेगा, लेकिन स्मॉल टी गया तो सामने वाले पर डिपेंड है, सामने से स्मॉल टी आ गया तो डॉर्फ, सामने से कैपिटल टी आ गया तो टॉल। इस तरीके से आपको गाइस यहां पर ये चीज जो है वो समझनी है। Clear? Perfect Hrithik, very good Hrithik. Richa is saying TT is 1 and TT TT is very good. Hrithik perfect. Yes Ritupal, so this will be the F1 और F2। यहां पर क्या आएगा टेस्ट क्रॉस में? टेस्ट क्रॉस में सिंपली आप क्या कर रहे हो, जीनोटाइप को टेस्ट कर रहे हो। फर्स्ट ही प्रोजेनी मिल रही है आपको ना, और F1 का आपने टेस्ट क्रॉस किया है, F1 का टेस्ट क्रॉस करते हो आप, टी जिसके साथ जाएगा वो टॉल होगा। परफेक्ट, वेरी गुड। प्रिया कह रही है होमोजाइगस टॉल प्लांट, परफेक्ट, ओके ठीक है। चलो आगे बढ़ते, ये समझ में आ गया। नाउ एक बहुत ही एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है गाइस, थोड़ा सा फोकस करो, you need to focus here. बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आराम से समझना है और इसके ऊपर आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स बेस्ड है। बस पहले मैंने आपको कहा था अलील्स होते हैं, अलील्स का मैंने आपको डेफिनेशन समझाया, अलील्स के बारे में आपको बताने की कोशिश की। अब मैं एक बहुत ही अच्छे कंसेप्ट को एक्सप्लेन करने जा रहा हूं जो एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। तो वो कंसेप्ट को हम समझते हैं। अगर मान लो कि हमें क्या होता है, हमें पता है कि सबसे पहले सेल जो है वो जी वन फेज में होती है, ठीक है। सेल जी वन से जाती है एस फेज में, सेल जो है हमारे पास जी वन फेज में है, जी वन से सेल जाती है एस फेज में, एस फेज से सेल जाती है जी टू फेज में, जी टू फेज से सेल जो है वो जाती है प्रोफेज वन में, प्रोफेज वन से सेल जाती है मेटाफेज वन में, ठीक है। मेटाफेज वन से सेल जाती है एनाफेज वन में, एनाफेज वन से सेल जाती है टीलोफेज वन में, ठीक है, टीलोफेज वन से सेल जाती है प्रोफेज टू में, या पहले हम लिखते साइटोकाइनेसिस होगा, फिर सेल जाएगी प्रोफेज टू में, प्रोफेज टू से जाएगी मेटाफेज टू में, मेटाफेज टू से जाएगी एनाफेज टू में, एनाफेज टू से जाएगी टीलोफेज टू में, और टीलोफेज टू से जाएगी एक बार साइटोकाइनेसिस में। ठीक है गाइस, तो बेसिकली ये हमारा चार्ट है, इसके, इसको हम कहते हैं मियोसिस। तो ये है मियोसिस। ठीक है, एक डिप्लॉइड सेल है और वो मियोसिस में है। आराम से समझो, मियोसिस में यहां पर जब साइटोकाइनेसिस होगा तो आपको टू सेल्स मिलेगी, एक से दो सेल मिलेगी, और जब यहां पर साइटोकाइनेसिस सेकेंड होगा तो आपको टोटल चार सेल्स मिलेगी। ठीक है, एक में मिल रही है आपको दो सेल्स और दूसरे में आपको मिल रही है फोर सेल्स। समझ में आ गए यहां पर? वेरी गुड। अब फोकस कीजिए गाइस। सी, अब हम क्या कहते हैं, जब ये माइटोसिस होता है या मियोसिस होता है उसमें क्रोमोसोम्स का सेग्रीगेशन होता है। ठीक है, तो क्रोमोसोम्स का क्या होता है? सेग्रीगेशन। अब मैं आपको कुछ डिफॉल्ट चीजें यहां पर बता रहा हूं कि जो बाय डिफॉल्ट होती है। ठीक है, जैसे हमें पता है कि हम एक से दो बजे के बीच में लंच करते हैं, मॉर्निंग में हम ब्रेकफास्ट करते हैं, नाइट में हम डिनर करते हैं, ये हमें पता है, ये डिफॉल्ट है। उसी तरीके से हमारे पास जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं उनका सेपरेशन एनाफेज वन में होता है। ठीक है, तो क्या कह रहा हूं मैं, होमोलोगस क्रोमोसोम्स का सेपरेशन, ठीक है, होमोलोगस क्रोमोसोम जो है एक दूसरे से सेपरेट होते हैं कब? तो होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन होता है एनाफेज वन के अंदर।
Clear? Very good. दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, हमारे पास जो सिस्टर क्रोमेटिड से, तो सिस्टर क्रोमेटिड्स का सेपरेशन होता है एनाफेज 2 के अंदर। क्लियर? ये कभी चेंज नहीं होगा, कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, होमोलोगस क्रोमोसोम हमेशा एनाफेज 1 में ही सेपरेट होंगे। सिस्टर क्रोमेटिड्स हमेशा एनाफेज 2 में ही सेग्रीगेट होंगे। हाँ, अगर नॉन डिसजंक्शन हो गया तो बात अलग है, वो म्यूटेशन है, वो अलग चीज है। नॉर्मली क्या होगा, ऐसा कभी नहीं होगा कि मियोसिस 2 में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो गए और मियोसिस 1 में सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हो गए, ऐसा कभी नहीं होगा। क्लियर? तो हमेशा ध्यान में रखना, होमोलोगस क्रोमोसोम एनाफेज 1 में सेग्रीगेट होते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड्स एनाफेज 2 में सेग्रीगेट होते हैं, सेपरेट होते हैं। इसी बात पे एक लाइक कर दो, चलो फटाफट से। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक लाइक नहीं किया है, फटाफट से वो सारे स्टूडेंट सेशन को लाइक करें। बी क्विक गाइस, जल्दी से जल्दी सेशन को लाइक करो, बी क्विक, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या होता है, एक सिंपल चीज आपको मुझे बतानी कि यहां पर जो सेल की प्लॉइडी होती है वो होती है 2n, ठीक है। जी वन में क्या होती है, 2n। ये प्लॉइडी है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करना है, उल्टे सीधे क्वेश्चन नहीं पूछना है, जो बता रहा हूं उसके ऊपर ट्रस्ट करना है, बिलीव करना है, ठीक है। अब यहां पर 2n है प्लॉइडी और इसके अंदर जो डीएनए कंटेंट है वो 2c है, ठीक है। प्लॉइडी इज 2n और जो डीएनए कंटेंट है वो 2c है। क्लियर? जैसे ही एस फेज में जाते हैं, जी वन से एस फेज में जाते हैं, तो एस फेज मतलब synthesis of DNA, duplication of DNA, replication of DNA. तो यहां पर होता है डीएनए का रेप्लिकेशन। तो एक तरीके से हम ये कह सकते हैं यहां पर कि सिंपल से दिस इज 2n और डीएनए का जो अमाउंट होता है यहां पर 2c टू 4c होगा, इसके बीच में होगा, क्योंकि अभी एस फेज में डीएनए सिंथेसिस चल रही है और हमें नहीं पता कि हम एस फेज में कौन सी फेज में, मतलब एस में भी हम अगर एस फेज का एक ड्यूरेशन है, लेट्स से कि S four is for six to eight hours, तो अर्ली एस फेज है, मिड एस फेज या लेट एस फेज, हमें नहीं पता। इसलिए एस फेज जो है वो two C to four C के बीच में हो सकता है। क्लियर?
लेकिन जी टू में जाएंगे तो डेफिनेटली यहां पर क्या होगा, टू एन और फोर सी होगा, क्योंकि अब रेप्लिकेशन पूरा कंप्लीट हो चुका है, रेप्लिकेशन पूरा कंप्लीट हो चुका है, तो यहां पर टू एन फोर सी हो जाएगा। पहले जी वन फेज में टू सी अमाउंट था क्योंकि वहां पर डीएनए का अमाउंट टू सी था, अब वो फोर सी क्यों हो गया जी टू में? बिकॉज बीच में एस फेज आती है और एस फेज में डीएनए का सिंथेसिस होता है। टू सी का मतलब होता है कंटेंट ऑफ डीएनए, डीएनए का अमाउंट मतलब टू सी होता है, बस इतना समझो, ठीक है, बाकी आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद प्रोफेज वन आएगा तो कुछ इसमें एक्स्ट्रा नहीं हो रहा है। प्रोफेज वन में भी टू एन फोर सी रहेगा, मेटाफेज में भी टू एन फोर सी रहेगा, लेकिन एनाफेज में, एनाफेज वन में आपको पता है होमोलोगस क्रोमोसोम जो है, ठीक है, एनाफेज वन में जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो क्या होते, सेपरेट होते। होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होंगे, इसका मतलब अब यहां पर ये एन होगा और जो डीएनए अमाउंट फोर सी था वो टू सी हो जाएगा। ये हम टीलोफेज के बाद नहीं कहेंगे, ना ही साइटोकाइनेसिस के बाद कहेंगे, एनाफेज में ही कहेंगे। क्यों? क्योंकि एनाफेज में होमोलोगस क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर जाते हैं। अगर होमोलोगस क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर जाएंगे तो फिर हम उसको क्या कहेंगे, एन टू सी कहेंगे। मतलब अब यहां पर क्रोमोसोम का डीएनए का जो अमाउंट था वो हाफ हो गया। टू एन से सेल क्या हो गई, एन, टू एन से सेल एन हो गई, कहां पर, मियोसिस वन में। इसलिए हम मियोसिस वन को रिडक्शनल डिवीजन भी कहते हैं। Meiosis one is also called as reductional division. Why reductional division? क्योंकि मियोसिस वन में सेल टू एन स्टेट में थी और टू एन से सेल एन हो गई, या टू एन से सेल वन एन हो गई। वन लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसलिए हम क्या करते हैं, meiosis one is reductional division due to two N का एन हो गया, इसलिए, ठीक है। अब ये हो गया एनाफेज में। वेरी गुड सुषमा, बहुत बढ़िया। उर्मिला वेरी गुड। नाउ फिर टीलोफेज वन में क्या होगा, वही होगा एन टू सी। फिर प्रोफेज टू में क्या होगा, वही होगा एन टू सी। मेटाफेज में क्या होगा, मेटाफेज टू में एन टू सी।
हमें पता है एनाफेज टू में सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हो रहे। अब ये एन ही रहेगा, लेकिन अब डीएनए का कंटेंट हो जाएगा one C. DNA content half हो जाएगा क्योंकि सिस्टर क्रोमेटिड अब क्या हो रहे, सेपरेट हो रहे, तो टू एन का मतलब एन का एन रहेगा, लेकिन अब डीएनए का अमाउंट कम हो गया तो क्या हो जाएगा वन सी। तो ये एन है और यहां पर फिर एक बार वन सी। तो इस तरीके से आपको समझना है कि कौन सी फेज में क्या होता है, टू एन कब होता है, टू सी कब होता है, टू एन कब होता है, टू सी कब होता है। अब देखो जब मियोसिस टू हमने स्टार्ट किया तो हमने एन से स्टार्ट किया था और एन ही पीछे बचा, तो इसलिए हम मियोसिस टू को, इसलिए हम मियोसिस टू को कहते हैं इक्वेशनल डिवीजन। मियोसिस टू को हम कहते हैं इक्वेशनल डिवीजन। इक्वेशनल क्यों? क्योंकि एन से ही स्टार्ट होता है और एन ही रहता है, इसलिए इसको हम कहेंगे इक्वेशनल डिवीजन। जस्ट डीएनए का अमाउंट जो है कम हो जाता है, टू सी से क्या हो जाता है, वन सी होता है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं यहां पर सिंपल तरीके से इक्वेशनल डिवीजन। अब हमने तीन चार नए कंसेप्ट पढ़ लिए और बहुत अच्छे से हमने डिस्कस कर लिए। एक तो हमने पहले एक बेंचमार्क बना दिया और उसमें कहा कि होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन मियोसिस वन में होगा और मियोसिस वन में मोर स्पेसिफिकली कहां पर होगा, तो वो होगा एनाफेज वन में। ठीक है, एनाफेज वन किस में आती है, मियोसिस वन में आती है। एनाफेज टू किस में आती है, मियोसिस टू में आती है। तो अगर आपसे इन जनरल कोई पूछेगा कि होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन कब होता है, तो हम कहेंगे एनाफेज वन में होता है। अगर आपसे किसी ने कहा कि सिस्टर क्रोमेटिड का सेपरेशन कब होता है, तो एनाफेज टू में होता है। आपने बहुत स्पेसिफिक बता दिया। अगर आपको इन जनरल बताना है, इन जनरल, तो आप क्या कहोगे कि सर जो होमोलोगस क्रोमोसोम है उनका सेग्रीगेशन मियोसिस वन में होता है। और कोई पूछेगा मियोसिस वन में कहां पर होता है, क्योंकि मियोसिस वन में तो एनाफेज भी होता है, प्रोफेज होता है, मेटाफेज होता है, टीलोफेज होता है, उसमें कहां पर होता है, तो एनाफेज में होता है। सिस्टर क्रोमेटिड का सेग्रीगेशन कहां पर होता है, मियोसिस टू में होता है। मियोसिस टू में मोर स्पेसिफिकली कहां पर होता है, तो एनाफेज टू में होता है। यस और no, are you getting my point? Clear है यहां पर सबको? यस, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, are you getting my point? समझ में आ रहा है आपको क्या कह रहे हैं यहां पर? ठीक है, नहीं अंजलि, मैं आपका डाउट ही नहीं समझा, आप क्या पूछ रहे हो वो नहीं समझा।
ठीक है, अगले इसमें हम डायग्राम डालते हैं, टू सी क्या होता है मैं आपको वहां पर बता दूंगा। बस आप ये मान लो कि one two C four C जो होता है डीएनए कंटेंट होता है, इससे और डिटेल में आपको जाने की जरूरत नहीं है। और टू एन आपको प्लोइडी शो कर रहा है। बस इतनी सिंपल सी बात आपको यहां पर करनी है, उससे और कुछ अलग नहीं करना है। ठीक है, अब ये तो पढ़ लिया, इससे भी एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कंसेप्ट अब पढ़ने वाले हैं हम, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट। ठीक है, रेडी आप सब लोग? और एक बार मैं कह रहा हूं गाइस, ये सेशन सिर्फ लाइव होगा, ये सेशन बाद में आपको यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल नहीं होगा, सिर्फ लाइव सेशन होगा, लाइव में आपको अटेंड करना है। बाद में आप मुझे मत बोलिए कि सर इसको अनलिस्ट कर दीजिए, इसको आप पब्लिक कर दीजिए, हमें यूट्यूब पे अवेलेबल कर दीजिए, बाद में पॉसिबल नहीं है। अभी मैं कह रहा हूं कि ये सेशन सिर्फ यूट्यूब के ऊपर लाइव होगा, बाद में ये सेशन आपको नहीं देखने को मिलेगा। और आप चाहते हैं कि ये सेशन हमेशा यूट्यूब पे रहे तो एक सिंपल सा काम आपको करना है, 500 व्यूअर्स आपको क्रॉस करने हैं, ये सेशन आपको यूट्यूब पे अवेलेबल होगा। ठीक है, चलो अब देखो, चलो बात करते हैं हम एक सिंपल तरीके से। ठीक है, सी हमारे पास ये मान लो पहले मेटाफेज वन है। मेटाफेज वन में क्या होता है? मेटाफेज वन में क्या होता है? तो मेटाफेज वन में ये क्रोमोसोम है, ठीक है, और मेटाफेज वन में ऐसे क्रोमोसोम्स अरेंज्ड हुए, ठीक है, ये दोनों सिस्टर क्रोमैटिड्स है, ये दोनों भी सिस्टर क्रोमैटिड्स है, ठीक है, लेकिन ये दोनों जो है वो क्या है? होमोलोगस क्रोमोसोम्स है, they are homologous chromosomes. Clear है? ये क्या है? होमोलोगस क्रोमोसोम। चलो बहुत बढ़िया, अब आराम से इसको समझने की कोशिश करिए। ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड, मान लो ये वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये सिस्टर क्रोमेटिड है, ये सिस्टर क्रोमेटिड है। मान लो ये क्रोमोसोम नंबर वन है और ये भी क्रोमोसोम नंबर वन है।
कंफ्यूज हो जाओगे। मान लो ये क्रोमोसोम नंबर फाइव है और ये भी क्रोमोसोम नंबर फाइव है। हमें पता है हमारे बॉडी के अंदर 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स है, उसमें से 23 क्रोमोसोम्स मदर की साइड से आए, 23 क्रोमोसोम्स फादर की साइड से आए गए, ऐसे 23 पेयर्स हमारे अंदर है। हर एक क्रोमोसोम हमारे अंदर दो बार प्रेजेंट है। तो वैसे ही यहां पर मान लो फाइव नंबर का क्रोमोसोम है, एक क्रोमोसोम मदर साइड से आया है, एक क्रोमोसोम फादर साइड से आया है, और ये दोनों क्रोमोसोम मेटाफेज वन पे यहां पर क्या कर रहे हैं, मेटाफेज वन की प्लेट पे वो अरेंज्ड हो रहे हैं, क्योंकि अब इनका क्या करना है, सेग्रीगेशन। तो मैं क्या कह रहा हूं, सिंपल तरीके से गाइस समझने की कोशिश करो। यहां पर इस जगह पर प्रेजेंट है कैपिटल टी, इस जगह पर प्रेजेंट है कैपिटल टी, और यहां पर प्रेजेंट है कैपिटल टी, यहां पर प्रेजेंट है स्मॉल टी, इस जगह पर प्रेजेंट है स्मॉल टी, और यहां पर भी स्मॉल टी। कैपिटल टी और स्मॉल टी के बीच में रिलेशन क्या है बताओ फटाफट से कमेंट सेक्शन में। What is the relation between capital T and small T? Be quick guys, फटाफट से बताओ मुझे कैपिटल टी और स्मॉल टी के बीच में रिलेशन क्या है। परफेक्ट रंग, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अदर्स फटाफट से जल्दी से जल्दी आप सबको यहां पर आंसर करना है। Be quick. What is the relation between capital T and small t? Perfect, perfect, perfect. Very good, Ritik. Mamta, नहीं, नहीं. Anuja, very good. Yes, yes, perfect. ठीक है, तो कैपिटल टी और स्मॉल टी एक दूसरे के अलील है, because alleles are resided at same locus on homologous chromosome. Definition बहुत इंपॉर्टेंट है। डेफिनेशन में क्या कहा था? होमोलोगस क्रोमोसोम पे होने चाहिए, होमोलोगस। तो ये पांच नंबर का और ये पांच नंबर का एक दूसरे के होमोलोगस है। ये कैपिटल टी और ये कैपिटल टी एक दूसरे के अलील नहीं है, ये सिस्टर क्रोमेटिड प्रेजेंट है। मैंने आपको कहा था पहले एक ये क्रोमेटिड होता है और इसको ही टेम्पलेट मान के हम इसके सामने वाला बनाते हैं, समझ रहे हो आप? तो ये कैपिटल टी और ये कैपिटल टी एग्जैक्टली सेम है, आइडेंटिकल है। और जैसे ही आपको पता है ये मेटाफेज वन है, अगर ये मेटाफेज वन से एनाफेज वन में जाते हैं, मेटाफेज वन से अगर ये एनाफेज वन में जाते हैं तो अब इनका सेपरेशन होता है।
मेटाफेज वन से एनाफेज वन में जाते हैं तो अब इनका सेपरेशन हो गया। तो इस तरीके से ये कैपिटल टी और स्मॉल टी क्या हो गए, सेपरेट हो गए। ठीक है, इस तरीके से इनका सेपरेशन होगा, ऐसे इनका सेपरेशन होगा, ये एक दूसरे से अलग अलग। आप कहोगे कैसे, मैं आपको सेल बना के दिखाता हूं। यहां से क्लीवेज फ्यूरो बनेगा, है ना, और आगे जाके हमें पता है ना यही दो सेल बनने वाली है, एक सेल में ये जाएगा और एक सेल में ये जाएगा, है ना, ऐसे ही होगा ना। ये देखो, एक में ये गया और एक में ये गया, टीलोफेज में ये हो जाएगा। ठीक है, तो अलील्स को ही हम, अलील्स को ही हम मेंडल के फैक्टर कहते हैं। अलील्स को ही हम मेंडल के फैक्टर्स कहते हैं। Alleles are also called as Mendel's factor. तो अब मुझे बताइए, मेंडल की फैक्टर्स का सेग्रीगेशन कब होता है? मेंडेल्स की फैक्टर का सेग्रीगेशन कब होगा? यस, बी क्विक, फटाफट से बताओ, मेंडल की फैक्टर्स का सेग्रीगेशन कब होगा? Good evening Jaydeep, nice to see you after long time. Yes, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है, मेंडेल्स के फैक्टर का सेग्रीगेशन कब होगा? मेंडल के फैक्टर एक दूसरे से कब दूर हो जाएंगे? पहले यहां पर साथ में थे, पास पास में थे। Perfect, very good. Anaphase one के अंदर उनका सेग्रीगेशन होगा। देखो ना, एनाफेज वन के बाद कैपिटल टी कैपिटल टी अपना दूर गया और capital T capital T small T small T से दूर हो गया। तो अब ये कैपिटल टी एक सेल में है और स्मॉल टी एक सेल में है, तो ये दोनों क्या हो गए, सेपरेट हो गए। बहुत सारे लोगों ने एनाफेज टू लिखा है, एनाफेज टू में नहीं होगा बेटा, एनाफेज वन में होगा। क्यों? मेटाफेज में ऐसे दोनों पास पास में थे, होमोलोगस क्रोमोसोम ने पेयर किया। ये देखो ना, होमोलोगस क्रोमोसोम से यहां पर पेयर कर रहे हैं। अब ये होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होंगे एनाफेज वन में। अगर होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो गए, मतलब क्या सेपरेट हो गए, अलील्स का सेपरेशन हो गया, मेंडल की फैक्टर्स का सेग्रीगेशन हो गया। अब कैपिटल टी एक सेल में गया और स्मॉल टी एक सेल में गया, तो इस तरीके से यहां पर मेंडल के फैक्टर्स जो है वो सेग्रीगेट होते हैं। फिर नेक्स्ट स्टेप में हमें पता है क्या आएगा, मेटाफेज टू।
नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा? मेटाफेज टू। अब मेटाफेज टू में क्या होगा? मेटाफेज टू में ये ऐसा अरेंज्ड होगा एक सेल में, ठीक है, और ये दूसरा कहीं किसी दूसरी सेल में अरेंज्ड होगा। और हमें पता है ये कैपिटल टी था, कैपिटल टी था और ये स्मॉल टी स्मॉल टी था। इस साइड से स्पिंडल फाइबर लगेंगे और इस साइड से स्पिंडल फाइबर लगेंगे, इस साइड से स्पिंडल फाइबर लगेंगे और इस साइड से स्पिंडल फाइबर लगेंगे। ऐसा मेटाफेज के एंड में। और एनाफेज में क्या होगा? एनाफेज टू में अब कोई अलील्स का सेग्रीगेशन नहीं हो रहा है, सिंपली ये एक सिस्टर क्रोमेटिड एक सेल में जा रहा है और ये एक सेल में जा रहा है, ये दोनों अलग-अलग सेल में जा रहे हैं ना, और ये एक सेल में गया। इवन यहां पर भी क्या हो रहा है, ये एक सेल में गया और ये दूसरे सेल में गया, तो चार सेल्स बनी, एस और नो। तो ये हमने कहा यहां पर कैपिटल टी है, यहां पर कैपिटल टी है, this is small T, this is small T. तो मियोसिस सेकंड में सिर्फ सिस्टर क्रोमेटिड का सेग्रीगेशन हो रहा है, क्रोमेटिड्स का सेग्रीगेशन, ये सेपरेट होंगे। एक्चुअली ये बनने के लिए आपको टीलोफेज लगेगा, ऐसा बनने के लिए आपको टीलोफेज लगेगा। तो मियोसिस टू में और एनाफेज टू में सिस्टर क्रोमेटिड का सेग्रीगेशन होता है। तो अब मेरा एक क्वेश्चन है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, मेंडेल्स के फैक्टर कब सेग्रीगेट होते हैं? तो आपने कहा सर मियोसिस वन में, एनाफेज वन में। बट गाइस नाउ बी केयरफुल, थोड़ा सा अपने आप को यहां पर शार्प माइंड से समझने की कोशिश करो मैं कर क्या रहा हूं। अब अगर ऐसा हो गया कि मान लो मेटाफेज में ये क्रोमोसोम्स ऐसे थे, मेटाफेज में ये क्रोमोसोम इस तरीके से थे, This is capital T capital T, ये स्मॉल टी स्मॉल टी है। मेटाफेज या मान लो एनाफेज, मेटाफेज नहीं अब एनाफेज। और एनाफेज में अगर ये क्रोमेटिड 1 था, ये 2 था, 3 था, 4 था, हमें बताया प्रोफेज 1 जो होती है, प्रोफेज 1 में 5 सब स्टेजेस होती है, आपने सुना होगा। प्रोफेज 1 में 5 सब स्टेजेस होती है। एक लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पकाइटीन, डिप्लोटीन, डाइकाइनेसिस। उसमें से पकाइटीन फेज में क्रॉसिंग ओवर होता है। अब पकाइटीन फेज में क्रॉसिंग ओवर होता है मतलब क्या हो रहा है? पकाइटीन फेज में क्रॉसिंग ओवर होता है मतलब क्या होता है? तो ये जो एक क्रोमोसोम है, ये जो एक क्रोमोसोम है, ठीक है, ये हो गया, ये क्रॉस ओवर होगा तो अब कैसा बनेगा स्ट्रक्चर? तो स्ट्रक्चर बनेगा कुछ इस तरीके से। अब कुछ पार्ट एक्सचेंज्ड होगा, तो कुछ पार्ट एक्सचेंज्ड होगा ऐसे। तो अब यहां पर कैपिटल टी है, ये स्मॉल टी है, ये कैपिटल टी है और ये स्मॉल टी है। ध्यान से देखो, ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों हुआ कि पहले तो यहां पर क्या था, कैपिटल टी कैपिटल टी था, स्मॉल टी स्मॉल टी, लेकिन अब चेंज हो गया। This is the result of crossing over. ठीक है, क्रॉसिंग ओवर हो गया। अब ये मेटाफेज 1 पे अरेंज्ड है। पहले केस में हमने क्रॉसिंग ओवर नहीं दिखाया था, प्लेन दिखाया था, क्रॉसिंग ओवर दिखाया नहीं था। अब हमने क्रॉस ओवर दिखाया और क्रॉस ओवर हमने करने के बाद मेटाफेज 1 आएगा, फिर एनाफेज 1 आएगा, और एनाफेज 1 में क्या होगा? तो एनाफेज 1 में एक क्रोमोसोम इस एंड पे जाएगा और दूसरा क्रोमोसोम इस एंड पे जाएगा। ठीक है, तो ये देखो आप, यहां पर कैपिटल टी है, ये स्मॉल टी है, यहां पर कैपिटल टी है और ये स्मॉल टी है। और एनाफेज वन में अब होमोलोगस क्रोमोसोम का क्या हो चुका है, सेग्रीगेशन हो चुका है। होमोलोगस क्रोमोसोम का यहां पर सेग्रीगेशन हो चुका है, लेकिन अलील्स का अभी भी सेग्रीगेशन नहीं हुआ। इससे क्या पता चलता है? बहुत ही सिंपल बात पता चलती है कि अगर मियोसिस के अंदर क्रॉसिंग ओवर होता है और क्रॉसिंग ओवर से आता है, तो अब अलील्स का सेग्रीगेशन मियोसिस वन में नहीं होगा, एनाफेज वन में नहीं होगा, एनाफेज टू में होगा, जब सिस्टर क्रोमेटिड्स जो है वो सेपरेट होंगे। तो ये हो गया एनाफेज वन। और फिर एनाफेज टू में क्या होता है? एनाफेज टू में क्या होता है? ये टी अलग होगा, ये होगा कैपिटल टी, यहां पर भी ये टी अलग होगा, लेकिन यहां पर क्या होगा, ये स्मॉल टी होगा। फिर यहां पर ये एक कैपिटल टी होगा और फिर यहां पर this will be small T. अब अलील का सेग्रीगेशन कब होगा? एनाफेज टू में होगा। यानी कि एक सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊं, ठीक है, मेंडेल्स के फैक्टर्स और अलील्स का सेग्रीगेशन मियोसिस वन में एनाफेज वन में होगा।
मियोसिस वन में एनाफेज में वन में कब होगा? जब होमोलोगस क्रोमोसोम का सेग्रीगेशन होता है। होमोलोगस क्रोमोसोम्स का सेग्रीगेशन होता है, ठीक है। तब हो सकता है when there is no crossover. ये हो गया एक चीज। मेंडेल्स के फैक्टर और अलील्स का सेग्रीगेशन ठीक है, मियोसिस टू में होगा और एनाफेज टू में होगा व्हेन सिस्टर क्रोमेटिड्स का सेपरेशन होगा तो। और ऐसा कब? When there is a crossover. बस गाइस इतनी बात अगर समझ गए ना बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, इससे बढ़िया कुछ चीज हो ही नहीं सकती, ठीक है। No crossing over is equal to anaphase one, if crossing over occurs that may be anaphase two. Perfect पता है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया निशा। मैं तभी कह रहा हूं आपको कि अगर क्रॉसिंग ओवर नहीं होगा, आप देखो ना इस कंडीशन में क्या कह रहा हूं मैं यहां पर, ये देखो ये वाला पहला कंडीशन मैंने कहा था होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन एनाफेज वन में होगा और सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेशन एनाफेज टू में होगा। ये बाय डिफॉल्ट है, ये कभी चेंज नहीं होगा। लेकिन अलील्स का सेपरेशन एनाफेज वन में तब होगा जब क्रॉसओवर नहीं होगा। ये देखो यहां पर कहीं पर भी क्रॉसओवर नहीं हुआ तो अलील आपके एनाफेज वन में ही सेपरेट हो गए। लेकिन जैसे ही क्रॉसओवर हुआ, ये देखो ये क्रॉसओवर है, क्रॉसओवर हुआ तो आपके अलील्स एनाफेज वन में सेपरेट नहीं हुए। कैपिटल डी स्मॉल डी का अलील है, कैपिटल डी स्मॉल डी का अलील है, तो एनाफेज वन में अलील सेपरेट नहीं हुए। अलील्स आपके कब सेपरेट हो गए? एनाफेज टू में। और एनाफेज टू कहां पर होता है? मियोसिस टू में होता है, ठीक है। तो नॉर्मली मेंडल के फैक्टर्स सेग्रीगेट करते हैं एनाफेज वन में, मियोसिस वन में, लेकिन अगर वहां पर क्रॉसओवर हुआ तो वो सेपरेट करते हैं, सेग्रीगेट करते हैं एनाफेज टू में और मियोसिस टू में। क्लियर सर? एक बार रिपीट कर दीजिए प्लीज, मिक्सअप वो अभी बता दिया है, अब समझ जाओगे।
तीन चार बार बताया मैंने, ठीक है। क्रॉसिंग ओवर एनाफेज मियोसिस वन में होता है, टू में नहीं होता। क्रॉसिंग ओवर सिर्फ मियोसिस वन में होता है। मियोसिस वन में कहां पर? प्रोफेज वन में हो रहा है। क्लियर है? Thank you Gonu seven. Hrithik कह रहे nice session, thank you Hrithik. Concept clear हो गया सर जी, बहुत बढ़िया Ramesh, very good. Ashish Kumar, mitosis, mitosis की बात ही नहीं कर रहे आशीष कुमार, हम बात कर रहे हैं मियोसिस की। परफेक्ट है। इसलिए मैं कहता हूं गाइस, ये सेशन इतना अच्छा आपके कंसेप्ट समझ में आ रहे हैं, इतना बढ़िया से आप पढ़ रहे हो, ये सिर्फ यहां पर ही होगा, लाइव में होगा, बाद में लेक्चर आपके लिए अवेलेबल नहीं होगा। Gokul, glad to hear from you, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो और एक बार मैं कहता हूं, सी ये वाला जो बॉक्स है ना, बाय डिफॉल्ट है, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, ये चीज नहीं होगा, ठीक है। One more time, one more time समझो, होमोलोगस क्रोमोसोम जो है वो हमेशा, हमेशा मतलब हमेशा एनाफेज वन में ही सेपरेट होंगे। सिस्टर क्रोमेटिड्स हमेशा एनाफेज टू में ही सेपरेट होंगे, चाहे क्रॉसओवर हो या ना हो। हम बात कर रहे होमोलोगस क्रोमोसोम के सेपरेशन की, हम बात कर रहे हैं सिस्टर क्रोमेटिड के सेपरेशन की। होमोलोगस क्रोमोसोम हमेशा मियोसिस वन में एनाफेज वन में सेग्रीगेट होंगे। Sister chromatids always will segregate into anaphase two meiosis two में। ये हो गई बात। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं अलील्स की और मेंडल्स के फैक्टर की। तो हम कहते हैं अलील्स का सेग्रीगेशन तब होता है, अलील्स को मेंडेलियन फैक्टर कहा जाता है। तो मेंडेलियन फैक्टर्स का और अलील्स का सेग्रीगेशन तब होता है जब एनाफेज वन में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते तो, ठीक है, अलील्स का सेग्रीगेशन हो गया। लेकिन कब? जब क्रॉसओवर नहीं होगा तो। देखो ना, यहां पर क्रॉसओवर नहीं हुआ, नॉर्मल सेग्रीगेशन हो गया, तो अलील्स एनाफेज में सेग्रीगेट हो, सेग्रीगेट हो गए। देखो ना, capital T is segregated, uh, separated from small T. But जब कभी भी क्रॉसिंग ओवर होगा, ये देखो क्रॉसिंग ओवर हो गया, capital T small T anaphase one में साथ में एक दूसरे के अलील है।
कैपिटल टी स्मॉल टी साथ में एक दूसरे का अलील है, अभी सेपरेट नहीं हुए। अब इनका सेग्रीगेशन कब होगा? एनाफेज टू में। और एनाफेज टू में कौन सेग्रीगेट करता है हमेशा? सिस्टर क्रोमेटिड्स। तो इसको मैंने थोड़ा सा अलग लैंग्वेज में कहा, क्या मेंडेलियन फैक्टर्स तब सेग्रीगेट होंगे जब होमोलोगस क्रोमोसोम का सेपरेशन होगा एनाफेज वन में, मियोसिस वन में, लेकिन कब? जब नो क्रॉसओवर। और जब क्रॉसओवर होगा तो मेंडेल्स के फैक्टर जो है वो सेग्रीगेट होंगे मियोसिस टू में और एनाफेज टू में, जब क्या होता है सिस्टर क्रोमेटिड्स का फॉर्मेशन होता है। तो जूलॉजी वर्ल्ड करे, thanks sir, really I am very thankful to you for this beautiful and understanding session. You are most welcome, you are most welcome. Clear है? चलो, डोनाल्ड ट्रंप कह रहे thanks you sir ji, good explanation, beautiful, you are most welcome Donald Trump. Seema Jain के लिए क्रॉस ओवर होने पे टी एन टी साथ ही जाएँगे, यस, ठीक है guys, now it's time for questions. Ready हो आप लोग क्वेश्चंस के लिए? Yes, are you guys ready for questions? चलो आज भी बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व करने, बहुत ही मजा आने वाला है, ठीक है, सब लोग रेडी है? नीतू चौहान कह रही है सर मैं एमएससी फर्स्ट सेमेस्टर में हूँ, क्या मैं सीएसआर का एग्जाम जनवरी में दे सकती हूँ? आराम से दे सकती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। जालिया कह रहे this is applicable for all alleles, yes. Khushboo you are most welcome. Ghanshyam Sharma कह रहे सर क्रॉसिंग ओवर मियोसिस में हो, यस ऑब्वियसली वहीं पर होता है, यस। सब लोग रेडी हो गए, बहुत बढ़िया, thank you sir ji, are amazing sir ji, आपने बहुत ही बेहतर तरीके से समा, समझ, समझाया sir, you are most welcome, thank you so much. Gayatri कह रही है आज क्लियर हुआ कंसेप्ट, ऑब्वियसली गायत्री मैं पढ़ाऊं और कंसेप्ट क्लियर ना हो ये पॉसिबल ही नहीं है। मैं अगर पढ़ाऊंगा तो डेफिनेटली कोई भी कंसेप्ट हो आराम से आपको अच्छे से समझ में आएगा ही आएगा, ठीक है। बस आपको करना क्या है, एवरी डे शाम के पांच बजे आपको मेरे साथ लाइव रहना है। हम बहुत बेटर तरीके से सारे कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझेंगे। और मैंने आपको बार-बार कहा है कि मुझे 500 लाइव व्यूअर्स चाहिए, बहुत बढ़िया तरीके से हम पढ़ेंगे जेनेटिक्स को। Anandini is saying sir my interest for genetics is enhancing after this session. बहुत बढ़िया बात है ये, इससे और अच्छी बात तो कुछ हो ही नहीं सकती, ठीक है। मोटू जी बहुत बढ़िया, आपने क्रैश कोर्स लिया है, बहुत बढ़िया। प्रिया ऐसा कुछ नहीं है, ग्रेट, अ, तो नहीं है, बस मैं एक एज अ टीचर जेन्युइन कोशिश करता हूं आपको सारी चीजें क्लियर करने की। बहुत बढ़िया शोभना, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। पहला question, according to Mendel's law of segregation, according to Mendel's law of segregation, the ratio of F2 generation is.
ठीक है। प्रीति इज आस्किंग सर आप कौन कौन सी यूनिट पढ़ाते हो? मैं तो सारी यूनिट पढ़ाता हूँ, वैसे करंटली पांच छह यूनिट में बहुत अच्छे से मतलब कर रहा हूँ, जिसमें मैं रेगुलर कर रहा हूँ। वैसे तो मैं पढ़ा तो सारी सकता हूँ। कह रहे रियली में सर आज क्लियर हुआ मेरा। Okay your thank you so much, glad to hear from you, अच्छा लगा आपसे सुन के। निशा ऑनलाइन कोर्स में हाँ वहां पर तो शायद आ, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ ना, आप यहाँ पर पढ़ो। Anjali Singh very good, glad to hear from, glad to hear from you. Shambhul welcome, बहुत बढ़िया, तीन आंसर दिया है सब लोगों ने। ठीक है, क्या होगा answer? According to Mendel's law of segregation the ratio of F2 generation, कैसे आप लोग कह रहे हो कि आंसर तीन होगा? आंसर तीन कैसे होगा? लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के अकॉर्डिंग क्या रेशियो आएगा हमारा? Yes, three S to one ratio जो है हमारा आना चाहिए लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के अकॉर्डिंग। वही है ना, यहां पर आपको बताया ना गाइस, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन आप ऐसा क्यों कर रहे हो? ये देखो ना, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन यहां से स्टार्ट किया था, ये हमने पूरा कर दिया, उसके बाद हमारा रेशियो क्या आ गया, टॉल टू ड्वार्फ रेशियो क्या आ गया, थ्री एस टू वन आ गया ना। ये तो मैंने बाद में आपको टेस्ट क्रॉस करके दिखाया था, उसका रेशियो क्या आएगा आपका, वो आएगा वन एस टू वन, है ना। बहुत बढ़िया, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आराम से सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। An individual with two identical members of a pair of genetic factor is called. आराम से देखो क्वेश्चन को और फिर मुझे बताने की कोशिश करो। An individual with two identical members of a pair of genetic factors is called. क्या कहेंगे इसको? यस, बाद में भिरंग में पीपीटी जो है वो ऐड कर दूंगा वेबसाइट के ऊपर, वहां से आप ले लेना। मैं सेव कर रहा हूं, आप वहां से ले सकते हो आराम से। हेट्रोमॉर्फिक, हेट्रोजाइगोट, होमोमॉर्फिक और homozygote. Perfect, very good. Surekha, Rohit, Manisha, Anuja, Gonu, Manpreet, perfect, बहुत बढ़िया तरीके से आंसर करोगे गाइस। होमो होमोजाइगस कहेंगे, capital T capital T homozygous, capital A capital A homozygous, small D small D homozygous, small A small A homozygous.
Next, two allelic genes are located on, दो एलीलिक जीन्स कहां पर लोकेटेड होते हैं? First the same chromosome, second two homologous chromosomes, third two non homologous chromosomes, fourth any two chromosomes. बताओ हमसे गाइस, ये शुरुआत है जेनेटिक्स की, this is just the beginning. कल हम पढ़ने वाले डाई हाइब्रिड क्रॉस, और इतना सिंपल तरीके से, इतना ब्यूटीफुल तरीके से हम देखेंगे कि आप इमेजिन नहीं कर सकते कि सर इतना इजी होता है डाई हाइब्रिड क्रॉस। आप ऐसा कहोगे मुझे, इतना इजी होता है हाइब्रिड क्रॉस, बहुत ही आराम से, बहुत ही सरलता से, बिल्कुल इजीएस्ट वे से हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो किसके ऊपर होंगे? Two allelic genes are located on same chromosome और two homologous chromosome. Alleles are present on homologous chromosome. बहुत बढ़िया। Next, Mendel's law of segregation is based on separation of alleles during. भी बताया है, अभी ही बताया है, बहुत इजी है, आराम से कर सकते हो। हाँ निशा, मैं CSIR के भी क्वेश्चन ले रहा हूं, लेकिन अभी हमारा टॉपिक बहुत बिगिनिंग में है, तो इस स्टार्टिंग के इंट्रोडक्टरी लेक्चर दो तीन उसके ऊपर ज्यादा CSIR के क्वेश्चंस नहीं आते। जैसे हम थोड़ा सा एडवांस पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो मैं CSIR के क्वेश्चंस भी इंक्लूड करूंगा। कल एक क्वेश्चन इंक्लूड किया था और मेरी नजर है CSIR के क्वेश्चन के ऊपर, वो भी मैं इंक्लूड कर रहा हूं, तो उसमें आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, सारी आपकी चीजें बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैं करवाऊंगा। ठीक है, तो gamete formation is the correct answer. तो Mendel's law of segregation is based on gamete formation, gamete formation के ऊपर बेस्ड होता है। ठीक है, glad to hear from you Motu ji, बहुत अच्छा लगा आपसे सुन के, very good, perfect, everyone is correct. Now थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना है, थोड़ा सा दिमाग आपको यहां पर लगाना है। इन ए क्रॉस, एक क्रॉस में हम देख रहे हैं, in a cross 45 tall and 14 dwarf plants were obtained. The genotype of parent was, yes, in a cross 45 tall and 14 dwarf plants were obtained. The genotype of parents was.
यस, क्या होगा जीनोटाइप, क्या होगा पेरेंट्स का? 45 tall and 14 are dwarf. तो what will be the correct answer? Yes, अगर मैं इसका क्रॉस करूं, capital T capital D small D small D का क्रॉस करूं, कैपिटल डी कैपिटल डी का क्रॉस करूं तो ऑल टॉल, यहां पर जितने भी आएंगे ऑल आर टॉल, तो ये गलत हो गया। अगर मैं इसका क्रॉस करूं, कैपिटल डी कैपिटल डी का क्रॉस किया मैंने कैपिटल डी स्मॉल डी के साथ, ये इसके साथ जाएगा तो कैपिटल डी कैपिटल डी, ये इसके साथ जाएगा तो कैपिटल डी स्मॉल डी, ये इसके साथ जाएगा तो कैपिटल डी कैपिटल डी, ये इसके साथ जाएगा तो capital D small D, again all tall, तो ये भी हट गया। अगर मैं इसका क्रॉस करूं, कैपिटल डी कैपिटल डी का क्रॉस करूं स्मॉल डी स्मॉल डी के साथ, ये इसके साथ गया तो कैपिटल डी स्मॉल डी, ये इसके साथ गया तो कैपिटल डी स्मॉल डी, ये इसके साथ गया तो कैपिटल डी स्मॉल डी, और इसके साथ गया तो capital D small D, again all tall. तो एक ही ऑप्शन बचता है, third is the correct option. क्यों? कैपिटल डी का cross small D, capital D small D का क्रॉस करूं, ये इसके साथ गया तो कैपिटल डी कैपिटल डी, ये इसके साथ जाएगा तो कैपिटल डी स्मॉल डी, ये इसके साथ जाएगा तो कैपिटल डी स्मॉल डी, और ये इसके साथ जाएगा तो स्मॉल डी स्मॉल डी। तो तीन आपके क्या आ गए, थ्री आर टॉल, और वन क्या आ गया आपका डॉर्फ। तो 45 टू 14 मतलब अप्रोक्सीमेटली थ्री एस टू वन का रेशियो आ रहा है ना, क्या ही दिक्कत है आपको, थ्री एस टू वन का रेशियो यहां पर आ ही रहा है, तो क्या दिक्कत है? क्लियर? इतना इजीएस्ट तरीके से जेनेटिक्स किया जा सकता है गाइस, चुटकियों में जेनेटिक्स हो सकता है, बस थोड़ा सा पेशेंस और बहुत सारा प्रैक्टिस और आपका लेक्चर में फोकस, अगर ये चीजें आप यहां पर ध्यान में रखते हो तो डेफिनेटली आपके लिए जेनेटिक्स बहुत ही इजी है। ठीक है, तो चलो इतने अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो गाइस, तो जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, फटाफट से जल्दी से जल्दी गाइस सेशन को लाइक करो। एग्जैक्टली वैष्णवी, बिल्कुल सही बात बोल रहे हो आप। Next, extremely simple question, extremely simple question, देखते ही क्वेश्चन बनेगा, लेकिन आप जल्दीबाजी मत करना, आराम से क्वेश्चन को पहले देखो, उसको समझो, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है वो देखो, उसके बाद आपको आंसर करना है। The allele which is unable to express its effect in the presence of another is called as. ऐसा अलील जो दूसरे अलील के प्रेजेंस में अपना इफेक्ट एक्सप्रेस नहीं कर पाता, उसको हम क्या कहते हैं? कोडोमिनेंट, सप्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री और recessive. Perfect, everyone is correct. Correct answer is fourth. Almost everyone, कुछ लोगों ने सी कहा है जो गलत है, ऑलमोस्ट सबने यहां पर बिल्कुल सही आंसर दिया है। बहुत बढ़िया गाइस, एक्सट्रीमली, uh, वेल आंसर्ड, मतलब बहुत बढ़िया तरीके से आप सब लोग आंसर कर रहे हो। परफेक्ट परफेक्ट।
मुझे इतनी एनर्जी मिल रही है, आप इतने अच्छे से, इतने बढ़िया तरीके से, और मैक्सिमम स्टूडेंट यहाँ पर आंसर कर रहे हैं। बाकी जो स्टूडेंट आंसर नहीं कर रहे उनसे भी मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ गाइस, आपको भी आंसर करना है। इसी लेवल का आपको पढ़ाया जाता है क्रैश कोर्स में, इसी लेवल का आपको CSIR की बैच में पढ़ाया जाता है। यही हमारा लेवल है IIT JAM में, GAT B में, यही लेवल हमारा GATE XL, GATE BT, IFAS का कोई भी कोर्स लो गाइस, इसी तरीके से आपको पढ़ाया जाता है। अगर आप लाइफ साइंस की फील्ड में एक्सेल करना चाहते हो तो इससे बेस्ट प्लेटफॉर्म आपको पूरे इंडिया में कहीं नहीं मिलेगा। ज्वाइन IFAS. आज यूट्यूब के थ्रू हो, कल हमारे कोर्स के साथ जुड़ जाओ, डेफिनेटली आपका एक बेटर फ्यूचर जो है आपका वेट कर रहा है। When a plant have two alleles of contrasting characters, it is called, क्या कहेंगे? When plant have two alleles of contrasting character is called. Contrasting character के दो alleles है तो उसको हम क्या कहेंगे? यस यस, क्या कहेंगे उसको बताओ जल्दी से। अगर कैपिटल टी स्मॉल टी है या फिर कैपिटल ए स्मॉल ए है, क्या कहेंगे? परफेक्ट, इसको हम कहेंगे हेटेरोजाइगस। वेरी सिंपल, बिल्कुल आराम से कह सकते हो, हेटेरोजाइगस इसको हम कहेंगे इन ए सिंपल मैनर, बहुत ही आराम से, ठीक है, परफेक्ट। नेक्स्ट, सोच समझ के आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए पहले और उसके बाद आपको आराम से आंसर करना है। क्या पूछा है क्वेश्चन में? Heterozygous tall plants were crossed with dwarf plants, what will be the ratio of dwarf plants in the progeny? Actually ratio नहीं पूछना चाहिए, what will be the percentage of dwarf plants in the progeny, percentage पूछना चाहिए। तो बताओ फटाफट से। कॉन्ट्रास्टिंग का मतलब होता है दो अलग अलग, डिफरेंट। व्हाइट है तो ब्लैक है, टॉल है तो डॉर्फ है, एक्सियल टर्मिनल है, राउंड है तो रिंकल्ड है, जो अपोजिट हो एक दूसरे के। यस, यहां पर क्या होगा, कितने परसेंट प्लांट जो है वो डॉर्फ होंगे। Heterozygous tall plant were crossed with dwarf plant. Heterozygous tall, heterozygous tall plant is crossed with dwarf plant, what will be the ratio? ये इसके साथ जाएगा तो क्या आएगा, ये कैपिटल टी के साथ जाएगा तो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा, ये इसके साथ जाएगा तो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा, ये इसके साथ जाएगा तो स्मॉल टी स्मॉल टी आएगा, और ये इसके साथ जाएगा तो स्मॉल टी स्मॉल टी आएगा। दिस इज टॉल, और ये क्या होगा, यहां पर ये होगा डॉर्फ। तो 50% विल बी टॉल और 50% will be dwarf. Correct answer will be the first.
आराम से ही कर सकते हो, कुछ भी दिक्कत नहीं, बिल्कुल इजीएस्ट वे से आप इसको कर सकते हैं। ठीक है, समझ में आ गया? बहुत बढ़िया। चलो रेडी है नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए? बहुत बढ़िया। इतना सब आप करते हो लेकिन एक चीज आप कभी नहीं करते हो, आप बहुत कम करते हो, लाइक नहीं करते हो आप। लाइक ही नहीं करो तो शेयर कब करोगे? शेयर भी करो ना गाइस। इसलिए बोलता हूं देखो गाइस, लाइक करने से और शेयर करने से हमें एक रुपए भी नहीं मिलता, हमें पैसे बिल्कुल नहीं मिलते। आप देखो IFAS ऑनलाइन का यूट्यूब चैनल जो है एडवर्टाइज फ्री है। हमने पूरी जेन्युइन कोशिश की है कि कोई भी बच्चा हमारा कोई भी वीडियो निकाले उसमें एडवर्टाइज बिल्कुल नहीं आनी चाहिए, उसके पढ़ाई में बिल्कुल भी डिस्टर्बेंस नहीं आना चाहिए, इसलिए हमने सारे एडवर्टाइज ऑफ करके रखे। यूट्यूब चैनल से IFAS को एक सिंगल रुपीस भी नहीं मिलता। बिलीव मी गाइस, मैं बहुत आपको सच बता रहा हूं, एक रुपए भी नहीं मिलता। इसलिए मैं आपको ये कहता हूं बस हमारा कॉन्फिडेंस बनाने के लिए, हमें थोड़ा सा और अच्छा करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए आप सिर्फ लाइक्स कर दो और शेयर कर दो सेशन को, बाकी कुछ भी नहीं चाहिए आपसे। बाकी हम आपको पढ़ाएंगे, आप, आपको पढ़वाएंगे, आपसे क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे, आपको लाइव में आने के लिए मजबूर करेंगे, बाकी सब चीजें हम करेंगे। आपका काम सिर्फ लाइक करना है और शेयर करना है मैक्सिमम स्टूडेंट के साथ लाइफ साइंसेस के, बस इतनी सी बात आपको करनी है और कुछ भी नहीं करना है, बाकी सब काम हमारा है। ठीक है, चलो क्या पूछा है, pure tall plant can be differentiated from a hybrid tall plant, कैसे कर सकते हैं ऐसा? तो मोस्ट ऑफ द लोगों का कहना है कि थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट है, if all plant are tall after self pollination, obviously बिल्कुल सही बात है, हाइब्रिड प्लांट होगा वो कैपिटल डी स्मॉल डी होगा तो उसका सही नहीं होगा। नेक्स्ट, परफेक्ट, बिल्कुल सिंपल आंसर है। ठीक है, yes Mehraj, welcome, you are welcome, glad to hear from you. A gene said to be dominant if, a gene said to be dominant if, gene को हम डोमिनेंट कब कहेंगे? It express its effect only in homozygous stage, it express only in heterozygous condition, it express both in homozygous and heterozygous condition, never express, ये तो फर्जी ऑप्शन है। What will be the correct option? Obviously guys, correct option is third one. Third answer is the absolutely correct answer. ठीक है, समझ में आ गया? बहुत बढ़िया गाइस, बहुत अच्छे तरीके से आप सब लोग कर रहे हो। नेक्स्ट, आराम से सॉल्व कीजिए, कुछ भी दिक्कत नहीं, बहुत इजी है। What we are trying to say is, if a homozygous tall plant is crossed with a dwarf plant, अगर हमने होमोजाइगस टॉल प्लांट को डॉर्फ प्लांट के साथ क्रॉस किया, what shall be the ratio of plants in offspring? ये तो क्या ही हो गया, मतलब बहुत इजी है, बताओ आप आराम से। ठीक है, यस बिल्कुल फर्जी होगा, और क्या होगा, फर्जी है, मतलब इतने बकवास ऑप्शन तो क्या करेंगे, फर्जी कहेंगे और क्या कहेंगे। ठीक है, परफेक्ट, बिल्कुल सही है, क्या ही गलत है इसमें। ये कहेंगे ना कैपिटल टी कैपिटल टी का क्रॉस स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ किया, ये होमोजाइगस टॉल, ये होमोजाइगस टॉल है और ये डॉर्फ ऐसा आ सकता है, तो all plants will be capital T small T और क्या होंगे, टॉल। परफेक्ट। हाँ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Phenotype of an organism is the result of, phenotype of an organism is the result of, first कह रहे mutations and linkages, cytoplasmic effects and mu-, nutrition, environmental changes and sexual dimorphism, और genotype and environmental interaction. Perfect. हमने कहा था कंप्लीट पेनिट्रेशन और इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन, तो correct answer will be fourth. Genotype क्या होगा और एनवायरमेंट कैसे होगा, वो होगा हमारा फिनोटाइप। क्लियर है गाइस? बहुत बढ़िया, बहुत ही अच्छा कर रहे हो गाइस। बिलीव मी, अगर इसी तरीके से आप पढ़ते रहोगे, कंसेप्ट को समझोगे और सारे कंसेप्ट आपके क्रिस्टल क्लियर होंगे, तो डेफिनेटली कोई भी एग्जाम को आप टारगेट कर रहे हो, सक्सेस आपके हाथ में है, डेफिनेटली है। Next, if a cross is made between capital A capital A and small a small a, the nature of F1 progeny will be. F1 progeny का नेचर कैसा होगा अगर हम क्रॉस करते हैं कैपिटल ए कैपिटल ए और स्मॉल ए स्मॉल ए के बीच में, तो यहां पर सिंपल से आपको पूछा है कि नेचर कैसा होगा। तो ऑब्वियसली हमें पता है यहां से क्या आएगा, all progeny are capital A small A. तो पहली चीज तो ये ऑप्शन गया क्योंकि कैपिटल ए कैपिटल ए, ये भी गया, अब दो ही बचते। तो जीनोटिपिकली कैसा है ये, कैपिटल ए स्मॉल ए।
तो कैपिटल ए स्मॉल ए डोमिनेंट होगा, तो यूजुअली हम जो डोमिनेंट होता है उसको कैपिटल से लिखते हैं, तो ए इज डोमिनेंट और स्मॉल ए, तो correct answer will be third. Phenotypically क्या होगा? ए होगा। Clear? Very good, very good, perfect. चलो आगे बढ़ते हैं। Again one more simple question. A pure tall and a pure dwarf plant were crossed to produce offspring. Pure tall and pure dwarf plant जो है इनका क्रॉस किया है to produce offspring. Offsprings were self crossed. Then find out the ratio between true breeding tall and true breeding dwarf plant. पहले क्या किया है? प्योर टॉल, प्योर टॉल मतलब कैपिटल टी कैपिटल टी का क्रॉस किया, प्योर डॉर्फ, ऑब्वियसली डॉर्फ तो प्योर ही होगा, small D small D, to produce offspring. Offspring क्या आ गया एफ वन में हमारा कैपिटल टी स्मॉल टी, और कैपिटल टी स्मॉल टी का क्रॉस हमने किया, ऑफस्प्रिंग वेयर सेल्फ क्रॉस्ड, तो हमने किसके साथ क्रॉस किया? कैपिटल टी स्मॉल टी के साथ। Then find out the ratio between true breeding tall and true breeding dwarf. क्या रेशियो आएगा इससे? हमें पता है एफ टू में क्या आएगा, three S to one ratio आएगा। The correct answer will be second. Second will be the correct answer. ठीक है guys, thanks a lot for being here. It was a great session with you. Specially मैं आपको थैंक यू कहना चाहता हूं क्योंकि आपने जिस तरीके से रिस्पॉन्स किया है, one of the best, the best session है मेरा ये, जो यूट्यूब पे मैंने जितने भी सेशन कंडक्ट किए, बहुत ज्यादा थैंक यू सबको। और उसके साथ साथ लास्ट बट नॉट लीस्ट, आपको भूलना नहीं है कि IFAS का जो क्रैश कोर्स है वो स्टार्ट हो चुका है इसी वीक से, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर से। तो आप सब लोगों को यहाँ पर क्रैश कोर्स को एनरोल करना है जिन स्टूडेंट्स ने यहाँ पर नहीं किया है। CSIR को अगर आप टारगेट कर रहे हो, वो भी 29 जनवरी को होने वाले CSIR को, तो डेफिनेटली आप क्या कर सकते हो, इस क्रैश कोर्स को ले सकते हो। Thank you so much everyone, thanks a lot guys. कल बहुत ही एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट सेशन है गाइस, और वो है डाई हाइब्रिड क्रॉस का। आज जितना मजा आया उससे दुगना तिगना मजा कल आने वाला है हमारे डाई हाइब्रिड क्रॉस के इसमें। ठीक है, चलो तो अब हम कल पढ़ते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस को। यस।
Tanuj Sarkar you are welcome, yes Kanchan welcome, Jyoti welcome, amazing life science, Manish, Ashwani, Gayatri, Ankush, Pooja, Fateh welcome. Because of you sir सब इंटरेस्ट आपकी टीचिंग स्किल पर है, बहुत अच्छा समझते हो, समझाते हो आप, thank you so much, you are welcome. Madhuri भी welcome, Monu, Nikki, Ritu, Tarannum, Bipin, you are welcome. Yes Rani Kumari, Suman, Ayushi, Gonu welcome, Shobhana welcome, Poonam welcome, Richa welcome, Khushboo, yes Pradumesh welcome, Saraswati, Leena, Hrithik, Shobha, Vicky, Santosh, Andalib Zehra, Manpreet, Pinky, Anjali, ठीक है। ट्रू ब्रीडर्स कहेंगे मतलब कि सिंपल से एक प्योर लाइन है टॉल या प्योर लाइन डॉर्फ है उससे। Anuradha welcome, Jyoti Soni welcome, welcome Sandeep, Mamta biology welcome, everyone welcome, Shambhul welcome, Hrithik, Ashmad. कल शाम पांच बजे same timing. Yes, last question, one S two one should be the answer. क्यों वन एस टू वन क्यों होगा बेटा? नहीं होगा। क्या होगा इसमें? A pure tall and a pure dwarf plant were crossed to produce offspring. ठीक है, प्योर टॉल मतलब ये वाला है, प्योर डॉर्फ मतलब ये वाला है। ऑफस्प्रिंग्स वेयर सेल्फ क्रॉस्ड, ये ऑफस्प्रिंग आ गए इसके, ये ऑफस्प्रिंग है, इसका क्रॉस इसके जैसे किया। Then find out the ratio between true breeding tall and true breeding dwarf. थोड़ा सा ये लाइन की वजह से आप कंफ्यूज हुए होंगे, लेकिन हमने ऑफस्प्रिंग का क्रॉस किया है ना, ऑफस्प्रिंग का क्रॉस किया है तो offsprings were self cross. Then find out, offspring अगर सेल्फ क्रॉस करेंगे तो रेशियो तो एफ टू में कौन सा आने वाला है, थ्री एस टू वन आएगा ना। Find out between true breeding tall and true breeding dwarf. अगर सिर्फ इतना क्वेश्चन होता ट्रू ब्रीडिंग डॉर्फ और ट्रू, तो हमारा आता क्या, वन आता, वन तो है ही नहीं ऑप्शन में। अगर true breeding tall and true breeding dwarf, true breeding tall मतलब कैपिटल डी कैपिटल डी और ट्रू ब्रीडिंग डॉर्फ मतलब स्मॉल डी स्मॉल डी, यहां पर तो कैपिटल डी स्मॉल डी सारे टॉल आ जाएंगे, तो कैसे होगा? वन एस टू वन आएगा नहीं ना, ऑल आर टॉल, और वन एस टू वन रेशियो तो एक ही केस में आएगा, टेस्ट क्रॉस में। रिसेसिव पेरेंट तो लिया नहीं हमने, टेस्ट क्रॉस कैसे होगा?
अगर कुछ मेंशन नहीं तो फिनोटाइप निकालो, जीनोटाइप क्यों निकालना है? कुछ मेंशन नहीं है तो फिनोटाइप निकालो, जीनोटाइप क्यों निकालना है? यस डोनाल्ड ट्रंप, आप हैप्पी हो तो मैं भी हैप्पी हूँ, ठीक है, साथ में मिलकर हैप्पी रहेंगे। Aritri Mukherjee Singh, thank you sir, your energy and teaching was wonderful, thank you Aritri. Om Shankar Shukla कह रहे क्रैश कोर्स लेना है, सिंपल से आपको नंबर दिया गया है कमेंट सेक्शन में, उस नंबर के ऊपर कॉल कीजिए, आपको क्रैश कोर्स मिल जाएगा। गायत्री सिंह सर जीनोटाइपिक रेशियो मेंशन नहीं किया है तो बाय डिफॉल्ट ऑब्वियसली यस, हमेशा फिनोटाइप लेना है। जीनोटाइप तभी निकालेंगे जब मेंशन किया है तो, अदरवाइज हम हमेशा फिनोटाइप पकड़ेंगे। अरे बेटा true breeding tall and true breeding dwarf पूछा है उन्होंने, उसमें आप कंफ्यूज कर रहे हो। हाँ लास्ट लाइन कंफ्यूजिंग, ये बिल्कुल सही बात है। परफेक्ट मेराज, बिल्कुल सही बात है मेराज, आप बिल्कुल सही कह रहे हो। तो मैंने वही किया ना, तो उसका रेशियो वन एस टू, ये जो है इसका ratio one S to one कैसे आएगा? इसका रेशियो वन आएगा, वन क्यों आएगा? बिकॉज ऑल आर टॉल, सारे प्लांट टॉल आएँगे। वन एस टू वन तब आएगा जब जितने टॉल है उतने डॉर्फ है, तो वन एस टू वन आएगा। लेकिन यहाँ पे तो सारे टॉल आ रहे हैं, है ना। चलो तो मिलते हैं कल शाम पांच बजे और इंपॉर्टेंट सेशन, और वो कौन सा है? डाई हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। तो थैंक यू सो मच।